आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ बहुत ही स्वादिष्ट paav bhaji की रेसिपी जो कि हर किसी को पसंद होती है। हर कोई खाना पसंद करता है paav bhaji, लेकिन बनाने में तो बहुत ही ज़्यादा टाइम चले जाता है। फिर भी कोई बात नहीं मतलब बना लेते हैं ऐसे वैसे करके। paav bhaji बनाने में बहुत ज़्यादा मतलब टाइम लग जाता है, लेकिन खाने में भी बहुत मज़ेदार लगता है। तो गाइस चलो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिए है आलू, मटर और गाजर। तो सारे जो सब्ज़ी है ना, सारों को मैंने काट लिया है। छोटे छोटे साइज़ में गाजर भी इस तरीके से काट लिया है। आलू को भी मैंने काट लिया और मटर जो है, फ्रेश मटर है, उसको धो करके ले लिया है। सारी सब्जियाँ धोकर ले लिए है मैंने यहाँ पे। और यहाँ पे मैं फूल गोभी का इस्तेमाल नहीं करने वाली हूँ। आप चाहे तो डाल सकते हो, मेरे यहाँ पसंद नहीं करते इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। और मेन कलर के लिए मैंने यहाँ पे आधा कटोरी बीटरूट ले लिया है। सबसे पहले हम कुकर रख देंगे। तो गाइज़ यहाँ पे दो चम्मच तेल डाल लेना है। आप चाहे तो बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो या घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन फ़िलहाल मैं यहाँ पे तेल ही ले रही हूँ और बहुत ही ज़्यादा कम डालना है तेल। तो सारी सब्जियाँ हैं ना, वो सारे डाल देने हैं तेल में। थोड़ा सा तेल को गर्म होने देना है और सारी सब्जियों को डाल देना है। और बीटरूट जो है बिल्कुल भी धोना नहीं है बीटरूट को, और इसे तेल में अच्छे से कोट कर लेना है। तेल से सब्जियाँ सारी कोट हो जाएगी ना, तो तब डालेंगे हम पानी। तो गाइज़ यहाँ पे अच्छे से कोट कर लिया है मैंने। जीरा वगैरह बिल्कुल भी नहीं डाला है, हम बाद में डाल देंगे paav bhaji में। तो गाइज़ यहाँ पे सारे जो सब्जियाँ हैं ना मिक्स हो चुके हैं और यहाँ पे हम डालेंगे पानी। तो गाइज़ यहाँ पे पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है बिल्कुल भी, मतलब जब तक हमारी सब्जियाँ भीगेगी नहीं या डूबेगी नहीं ना, तब तक ही हमें पानी डालना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लेवल रहना चाहिए सब्जियों के लेवल हमें पानी डालना है। तो पानी भी डाल दिया है और थोड़ा सा नमक डाल करके हमें इसको दो तीन सीटी आने तक पका लेना है, जब तक कि ये सारे जो सब्जियाँ हैं ना एकदम नरम ना हो जाए। तो मैंने तो तीन सीटी लिए हैं क्योंकि सब्जियाँ जो है ना बारीक बारीक काट लिए हैं, तो इसीलिए तीन सीटी में काम हो गया है। यहाँ पे देख सकते हो सारी सब्जियाँ जो है ना पक करके रेडी है। तो गैस थोड़ा सा ठंडा हो चुका है इसलिए अच्छे तरीके से ये मैश नहीं हो रहा है, मतलब कि टूट नहीं रहा है, हाथों से मैं बताने की कोशिश कर रही हूँ। गाजर तो पक गया है और आलू भी पक गया है, लेकिन बीटरूट जो है थोड़ा सा मतलब सॉफ्ट नहीं हुआ है, थोड़ा सा सख्त है। तो यहाँ पे पोटैटो मैशर वगैरह हो तो उससे अच्छे से इसको मैश कर लीजिएगा। कुछ लोगों को ज़्यादा ऐसा मतलब जूसी सा मैशी सा पसंद होता है paav bhaji, लेकिन कुछ लोगों का ना थोड़ा सा मतलब पीसेस वगैरह पसंद होते हैं paav bhaji में। तो गाइज़ यहाँ पे देख सकते हो आप आ, मैंने ज़्यादा भी मतलब मैश नहीं करा है, बस थोड़ा सा दरदरा ही रख दिया है। मुझे ऐसे ही पसंद है, तो आप चाहे तो और थोड़ा सा मैश कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने प्याज लिया है और टमाटर लिया है। तो गाइज़ यहाँ पे आपको क्वांटिटी बता दूँ, जितना हम प्याज ले रहे हैं ना, समझ के चलिए कि दो प्याज लिए तो उसके डबल हमें लेना है कैप्सिकम। तो दो प्याज, चार कैप्सिकम और छः टमाटर, मतलब दो दो बढ़ाते जाना है हमें।
तो सबसे पहले हम कढ़ाई ले लेंगे। सारी सब्जियाँ जो है ना मतलब काट लिए हैं और कैप्सिकम आज मेरे पास थोड़ा ही है, उतना ही डाल रही हूँ मैं। और कढ़ाई में डाल देंगे तेल और साथ ही में जाएगा बटर। तो गाइस घर का ही बटर मैं यूज़ करती हूँ, बाहर से ज़्यादातर मैं नहीं लाती हूँ, तो ये घर का ही बटर मैंने डाल लिया है। तो इसे थोड़ा सा गर्म होने देती है, बटर ना जले इसलिए थोड़ा सा तेल डालना ज़रूरी है। तो जीरा डाल देंगे, जीरा थोड़ा चटकते ही हम डाल देंगे प्याज। तो गाइस प्याज के साथ हम हरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हो, हरी मिर्च काट करके डालिएगा दो तीन, अच्छा लगेगा टेस्ट। लेकिन थोड़ा सा तीखापन मुझे कम ही चाहिए था, बच्चों के लिए मैं अक्सर बनाती हूँ सारे रेसिपीज़, तो हरी मिर्च ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ। आप चाहे तो दो चार हरी मिर्च डाल दीजिएगा काट करके और अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा ऑनियंस को। तो गाइस ये ध्यान रखिएगा जब भी आप paav bhaji बनाओ ना तो वो जो भी मतलब क्वांटिटी है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। वैसे अभी ज़्यादा बताती जाऊँगी तो रेसिपी भी बहुत लंबी हो जाएगी। कैप्सिकम मैंने थोड़ा ही लिया है, मेरे पास अवेलेबल नहीं था, तो ऑनियन जितना लेते हैं ना दो, तो उसके डबल हमें कैप्सिकम डालना है, तो तभी जाके मतलब हमारा जो टेस्ट होता है ना अच्छा मतलब लेवल हो जाता है। तो कैप्सिकम को भी थोड़ा सा फ्राई कर लिया और साथ ही में हमने टमाटर लिए थे ना काट करके बारीक बारीक, उसको भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अगर आप मतलब सब्जियों को उबालना नहीं चाहते हो तो इस समय भी आप सब्जियां डाल सकते हो, जो भी कैरेट मटर गाजर वगैरह लिया था ना टमाटर डाल के, वो भी सब्जियां एक ही साथ पका ले सकते हो। लेकिन मैंने सारे मतलब जो भी सब्जियां पहले पका लिए हैं और बाद में ऐड करूँगी। तो गाइज़ यहाँ पे थोड़ा सा नमक डाल करके इसे अच्छे से मतलब मैश ही कर लेना है, टमाटर को अच्छे से गलने देना है। चाहे तो आप ढक करके भी रख सकते हो एक दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे, और आपकी जो मतलब टमाटर जो है ना मतलब थोड़ा सा नरम हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए आप अच्छे से हो चुका है अभी फ्राई टमाटर पूरा। तो हमने कुछ भी मसाले नहीं डाले थे क्योंकि मसाले जो है ना सारे जल जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने जो भी सब्जियां थी ना साइड में कर लिए हैं और थोड़ा सा बटर डाल दिया है। और अब यहाँ पे हम डालेंगे मसाले। तो गाइस नॉर्मल जो मिर्च होती है ना वही मैं डाल रही हूँ, रेगुलर वाली मिर्च पाउडर। तो यहाँ पे मिर्च पाउडर डाल दिया, आप चाहे तो हल्दी भी डाल सकते हो। और यहाँ पे डाल दिया मैंने paav bhaji masala. तो गाइस paav bhaji masala कुकर में भी डाल सकते थे लेकिन मैंने नहीं डाला है। और इसको अच्छे से है ना ऑयल में मिक्स कर लेना है हमें, ताकि मतलब कच्चा फ्लेवर ना आए। मिर्ची जो है ना मतलब ऊपर से डालेंगे ना तो एकदम तीखा लगेगा। तो ऑयल में या बटर में इस तरीके से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ना तो अच्छा मतलब स्वाद भी आएगा, कलर भी आएगा और हमें ज़्यादा तीखा भी नहीं लगेगा। तो इसको सारे मसालों को है ना अच्छे से भून लेना है टमाटर के साथ। तो नमक थोड़ा सा ही मैंने डाला था, तो फिर से हम ऐड करेंगे बाद में टेस्ट देख करके। और जो भी सब्जियां हमने मैश करके ले ली थी ना उससे हमें डाल देना है।
अगर आप चाहे तो पहले पानी डाल करके अच्छे से पानी को उबाल आने दीजिएगा, फिर बाद में सारे मैश किए हुए सब्जियाँ ऐड कर सकते हो। लेकिन मैं ऐसा नहीं कर रही हूँ, मैंने पानी थोड़ा सा गर्म करके रख दिया है साइड में। पहले जो भी मैश करे हुए सब्जियाँ थे ना वो डाल करके अच्छे से मिक्स कर लूँगी, फिर बाद में पानी ऐड करूँगी। तो गाइज़ यहाँ पे सारा मतलब मैंने मिक्स कर लिया है और जो भी सब्जियाँ है ना डाल दी है। और मैंने बोला था कि थोड़ा सा नमक हमें डालना पड़ेगा, तो नमक डाल लिया है और इसे ना और थोड़ा सा मैश कर लेंगे। तो गाइज़ जब भी आपका मतलब सब्जियाँ जो है ना पक जाए ना गरम गरम में ही उसे मैश कर लीजिएगा, अच्छे तरीके से मैश हो जाएंगे। वैसे भी मुझे थोड़ा सा दरदरा ही चाहिए था, इसीलिए मैंने मैश नहीं करा था, थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ही करा है, इसलिए ये थोड़ा सा मतलब मोटा मोटा है। और थोड़ा सा गुनगुना पानी यहाँ पे मैंने डाल दिया है और अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सारे जो सब्जियाँ हैं ना मतलब टुकड़े टुकड़े ही है, मुझे इससे ही पसंद है। और तो गरम गरम में आप मैश करिएगा, एकदम मतलब जूसी जूसी सा चाहिए आपको, मतलब ग्रेवी जो होता है ना भाजी का जो भी मतलब टेक्सचर होता है ना, दिखने में अच्छा दिखता है और खाने में भी वैसे भी अच्छा दिखता है। लेकिन इस तरीके से भी आप बना सकते हो, बस अच्छे से मैश करिएगा। तो गाइस यहाँ पे ना आ, हमें तब तक पकाना है जब तक कि पानी और सारी सब्जियाँ मिक्स ना हो जाए। मतलब अभी क्या हो रहा है, मतलब अलग-अलग लग रहा है ना पानी और सब्जियाँ, तो इसको अच्छे से पका लेना है। तो तो गाइस सब्जी डालने के बाद जो हम पानी डालते हैं ना, तो पानी अलग और सब्जी अलग हो जाती है। तो इससे मैंने पंद्रह मिनट के लिए अच्छे से पका लिया है और यहाँ पे आप टेक्सचर देख सकते हो। और थोड़ा सा नींबू का रस भी मैंने ऐड करा है। साथ ही में paav bhaji बन रहा है, भाजी बन रही है, यानी कि बटर तो डालना ज़रूरी है। साथ ही में थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल दिया है और यहाँ पे आप देख सकते हो इसका टेक्सचर कितना अच्छा दिख रहा है। हमें paav bhaji के भाजी को कम से कम 20 मिनट या आधा घंटा लग सकता है पकाने के लिए। तो गाइस जितना हमारा paav bhaji था ना पहले, उससे थ्री फोर्थ हुआ है, मतलब कि पाव किलो कम हो चुका है। पानी और सब्जियाँ जो भी थे ना क्वांटिटी कम हो चुका है। तो तब तक हमें पका लेना है paav bhaji को या भाजी को। तो गाइस हमारी जो paav bhaji है अभी बन करके रेडी है। तो गाइस हमारी गर्मा गर्म paav bhaji बन करके रेडी है। थोड़ा सा बटर डालिएगा और इस तरीके से प्लेट डेकोरेट करिएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। और ये जो पाव दिख रहे हैं ना वीडियो में, तो गाइस ये जो पाव है मैंने घर पे ही बनाए हैं, क्योंकि मेरे पास पाव अवेलेबल नहीं थे और बाहर से लाने के लिए कोई नहीं था घर पे। तो इस तरीके से मैंने पाव भी बना लिए हैं, बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। मैं आपसे कभी शेयर करूँगी पाव की रेसिपी भी, बहुत ही अच्छी बनी है पाव। यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़े से ब्रेड और पाव मैंने बना लिए थे घर पे।
और गैस पाव को भी थोड़ा सा बटर डालकर या जो भी आपने भाजी बनाई है ना, और थोड़ा सा तवे पे डाल करके इस तरीके से हमें सेक लेना है पाव को, तो खाने में बहुत मज़ा आएगा। और गाइस आज की ये मेरी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगती हो तो प्लीज़ शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और इस तरीके से आप भी paav bhaji बना करके देख लीजिएगा। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक।